इस समय का जो आकास में आने वाला आठ नौ साल में स्रापीत योग लगने वाला है और स्रापीत योग यानी राहू और सनी एक जगा में मिलने वाले हैं अठरा उनिस साल में एक बारी लोग मिलते हैं और इस समय जो भी बच्चा जनम करोगे या इस समय अगर गर्वधान करत और ऐसे श्रापीत लगना मतलब आप बाता पिता के लिए परिसानी बनता है और उसका जिंदेगी में भी परिसानी बनता है भगवान ना करे ऐसे श्रापीत योग लगन में आ जाए सब्तम में आ जाए या केंद्र में आ जाए तो ऐसे लोगों का जिंदेगी बेडा गरद ह करता है तो इसलिए कि समय हालाकि बहुत अच्छा योग है के तो का अंतरदस्षा सभी देता भी मना नहीं है और इसके बाद सनी में सुक्र का अंतरदस्षा आजाएगा ज्यादातर लड़की होने का संभावना बढ़ेगा उस समय तो मैं यहां पर आपको कहूंगा कि चाहे म कि बरतमान परिस्तिती में गर्भधारन करने के लिए किसी भी व्यक्ति को मैं मना करूगा कि यूंकि अगर ये कुंड़ी में स्रापीत योग लगन में आ जाए तो ऐसे लोगों का आयूत बहुत ज्यादा नहीं रहता है कि आजन बीमार बीमार या फिर कोट कच्री माली मगदमा या किसी-किसी का आख खराब अजय समझे सबसरा इसबस्यादेम अग्या की एशर कॉलुद होता होग जब तक नहीं पार होता है मकरराशी 560 क यूद्व sap सबस practically तक मैं में आ या मतलकर करंब नहीं होते हो योग है पंचम में गुरु ब्रस्पति चल रहे हैं संतान योग बन राइक कर लगन का लाब में हैं संतान योग लाब से पंचम को देखेंगे संतान योग यह साल तो प्रचन्ड रूप में पड़ा है ठीक है परंतु यह कंडिशन में अगर आप बच्चा पैदा करते हो मतलब अभी आकासन ऐसा हुआ है कि सनी भाग रहा है और पीछे पीछे राहु दोड़ा रहा है मतलब सनी बकरी हो गया रहु तो अलड़ी बकरी था तो दोड़ा रहा है फिर से जब बकरी होंगे तो बहुत क्लोज कंजेक्शनल एनरजी मिलना चालू हो जाएगा यानि से तो मना है इस समय नहीं करना ज्यादा अच्छा है